नमस्कार साथियों, मैं VIPIN KUMAR GUPTA आप सभी साथियों का Unacademy UP exam पर स्वागत करता हूं। आशा करते हैं आप सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज मैं आप सभी साथियों के लिए एक सेशन लेकर के आया हूं जिसमें हम indus valley civilization के बारे में क्या करेंगे, अध्ययन करेंगे, या कह सकते हैं हड़प्पा सभ्यता के बारे में अध्ययन करेंगे। ये अमूमन आपके प्रीलिम्स में इससे प्रश्न सीधे-सीधे पूछे जाते हैं, इनसे रिलेटेड स्थानों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। साथ ही साथ मेंस में भी इनके स्थापत्य को लेकर के, इनके केंद्र को लेकर के, साथ ही साथ इनके विस्तार को लेकर के प्रश्न पूछे जाते रहे हैं और पूछे जाने के पूरे चांसेस रहे हैं। हड़प्पा सभ्यता, indus valley civilization पर अगर हम चर्चा करते हैं तो पाते हैं कि indus valley civilization आखिर ये है क्या, indus valley civilization या सिंधु घाटी सभ्यता आखिर ये है क्या। तो सिंधु नदी के किनारे के आसपास में विस्तृत एक या फैली हुई या कह सकते हैं स्थित या व्यवस्थित एक सभ्यता हुआ करती है जिसको हम सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से जानते हैं। क्या है? सिंधु नदी के आसपास में कौन सी नदी है, अगर हम देखते हैं यहाँ पर तो कौन सी रिवर पाते हैं, रिवर पाते हैं, कौन सी रिवर पाते हैं, सिंधु नदी के किनारे आसपास में जो बसी हुई सभ्यता है सिंधु घाटी सभ्यता कहलाती है। कौन सी सभ्यता कहलाती है? सिंधु घाटी सभ्यता कहलाती है। आते हैं इस पे पाते हैं कि आखिर ये सभ्यता शब्द है क्या। तो सभ्यता शब्द का मतलब क्या होता है पहले हम जान लेते हैं। सिंधु है, सिंधु एक रिवर है, घाटी क्या है उसके आसपास का क्षेत्र है, और सभ्यता क्या है। एक शब्द है संस्कृति या कह सकते हैं कल्चर। तो कल्चर का मतलब क्या होता है, लोगों का रहन सहन, बोलचाल, एक निश्चित भू विन्यास के आधार पर कह सकते हैं। जैसे कि आ, किसी एक प्रदेश का, किसी राज्य का अपना एक अलग कल्चर होता है, किसी एक क्षेत्र का एक अपना अलग कल्चर होता है। लेकिन जब कई सारी संस्कृतियों का मिलाप होता है और बड़े भूभाग का निर्माण होता है तब वो क्या कहलाती है, तब वो सभ्यता कहलाती है। यानी कि कह सकते हैं एक विस्तृत भूभाग पे फैली हुई मानवीय बस्ती क्या कहलाती है, सभ्यता कहलाती है। और नामकरण इसका कैसे हुआ, तो सिंधु नदी के आसपास में डेवलप हुई थी सभ्यता, यही कारण है कि इसे सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से जाना जाता है। चलिए आगे हम बढ़ते हैं, इस पे पाते हैं हड़प्पा सभ्यता के बारे में हम चर्चा करते हैं तो पाते हैं आखिर पहला प्रश्न हमारे दिमाग में आता है, जैसा कि क्वेश्चन पूछा गया है कि हड़प्पा सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता क्यों कहा जाता है। अब दिमाग में पहले हमारा क्वेश्चन यही आता है कि आखिर नामकरण के क्रम में हम जाते हैं तो इसके कई सारे हमें नामकरण देखने को मिलते हैं, लेकिन इसका हड़प्पा नाम क्यों पड़ा। तो सबसे पहले हम indus valley civilization को अगर हम देखते हैं तो हम पाते हैं कि हड़प्पा indus valley civilization या सिंधु घाटी सभ्यता के कई नाम हमें देखने को मिलते हैं। पहला जो नाम है वो नाम ही क्या मिलता है हमें, हड़प्पा सभ्यता मिलता है, पहला नाम है।
अब क्या है, इस पे अगर हम चाहते हैं तो सबसे पहली जो खुदाई हुई है, जो सबसे पहला जो हमें पूरा स्थल प्राप्त हुआ है या सबसे पहला जो हमें उत्खनन के प्रमाण मिले हैं वो कहाँ से मिले? हड़प्पा से मिले हुए। और हड़प्पा जैसी मिलती जुलती चीजों जो भी वस्तुएं वहां से मिली तो उनको क्या बना लिया गया, एक आधार बना लिया गया कि भैया ये कैसी हैं, ये कैसी हैं, ये हड़प्पा जैसी हैं। तो ये ऐसा इसका नामकरण पड़ गया क्योंकि हड़प्पा पे सर्वप्रथम खुदाई हुई थी और हड़प्पा को इसका आधार बनाया गया। यही कारण है कि इसे क्या है, सिंधु घाटी सभ्यता को हम हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जानते हैं। हड़प्पा सभ्यता का विकास किस एज में होता है? तो हड़प्पा सभ्यता कह सकते हैं कि नौपाषाणकालीन संस्कृति हुआ करती है, सभ्यता हुआ करती है। इसका विकास जो हुआ है वो कांस्य युगीन युग में हुआ है। इसके, इसको कांस्य युगीन युग के नाम से जानते हैं। जैसा कि यहाँ पर है कि हड़प्पा सभ्यता क्या है, एक सुविकसित कांस्य युगीन नगरीय सभ्यता है। ये सुविकसित क्या है, कांस्य युगीन नगरीय सभ्यता है, कांस्य युगीन नगरीय सभ्यता। अब एक यहाँ पर क्वेश्चन आता है कि सर आखिर ये नगरीय सभ्यता का मतलब क्या है? आखिर यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि सर ये नगरीय सभ्यता का मतलब क्या है? तो मतलब नगर का मतलब क्या होता है? अमूमन अगर देखा जाए तो नगर के दिमाग में आता होगा कि पक्की रोडें हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम आ, लोगों की जनसंख्या पांच हजार से अधिक हो, ये सब तो नगर की परिभाषाएं होती हैं। लेकिन अगर हम देखते हैं सिंपल सा है, नगर का मतलब क्या होता है, जहां की सत्तर परसेंट से अधिक आबादी जो है वो क्या है, वो एग्रीकल्चर सेक्टर के अलावा अन्य सेक्टर में इन्वॉल्व हो, जैसे कि उद्योग धंधे हो गए, इंडस्ट्री हो गया, बिजनेस हो गया, व्यापार एवं वाणिज्य हो गया। जब इसमें इन्वॉल्व होती है तो वो क्या कहलाती है, वो सभ्यता नगरीय सभ्यता कहलाती है। और ग्रामीण संस्कृति या ग्रामीण सभ्यता किसे कहेंगे? ग्रामीण कौन होते हैं? जहां पर सत्तर परसेंट से अधिक की आबादी जो है वो एग्रीकल्चर सेक्टर में, एग्रीकल्चर सेक्टर में पशुपालन भी हो सकता है, ठीक है, मछली पालन भी, कुक्कुट पालन भी, ढेर सारे उद्योग, डेयरी उत्पाद, ये सब जो हैं ये सब क्या आते हैं, एग्रीकल्चर सेक्टर में आते हैं। तो क्या है हड़प्पा संस्कृति एक सुविकसित क्या है, एक सुविकसित कांस्युगीन सभ्यता है। अब कांस्य युगीन इसे क्यों कहा गया? मानव ने सबसे पहले किस धातु का आविष्कार किया? मानव ने सबसे पहले किस धातु का ज्ञान था? मानव को सबसे पहले तांबा का ज्ञान हुआ करता था। मानव को सबसे पहले किस धातु का ज्ञान था? तांबे का ज्ञान था। तांबा जो कि कांसे की अपेक्षा मुलायम धातु हुआ करती है, तो इसमें क्या किया, कुछ डेवलप फॉर्म में आया जब इंसान पहुंचा, मनुष्य पहुंचा, तो कांसे के साथ उसने मिला लिया टिन, और टिन मिलाने के पश्चात तांबे के में मिलाया टिन, और टिन मिलाने के पश्चात एक हमें एक नई धातु प्राप्त होती है जिसे हम कांसा के नाम से जानते हैं, जिसे हम ब्राउन्ज के नाम से जानते हैं। तो इस युग में कांसे का इस्तेमाल किया गया है, ठीक है, तांबे की अपेक्षा या तांबे के स्थान पर कह सकते हैं यहाँ पर कांसे का इस्तेमाल किया गया है। यही कारण है इसे हम कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से जानते हैं।
ठीक है, उसके साथ साथ हमें यहाँ पे लेखन कला, नगर शहरों में रहने वाले सभ्यताओं के प्रतीक के रूप में इसे माना जाता है। नामकरण पे आते हैं तो भारतीय उपमहाद्वीप में सभ्यता का विकास हुआ है। भारतीय उपमहाद्वीप में सभ्यता का विस्तार काफी विस्तृत सिविलाइजेशन है। अभी जब हम अध्ययन करेंगे, आगे बढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा कि कितनी बड़ी सभ्यता हुआ करती थी। तो इसका नामकरण क्या है? सिंधु घाटी सभ्यता को हम या हड़प्पा सभ्यता को हम कई अलग-अलग नाम से जानते हैं। जैसा कि पहला हमने नामकरण इसका कर दिया कि सर यह क्या है, ये ये कांस्य युगीन सभ्यता है। कैसी सभ्यता है ये? कांस्य युगीन सभ्यता है। यानी कि मतलब क्या है, इस युग में तांबे का इस्तेमाल ना होकर के किसका इस्तेमाल किया गया है, कांसे का इस्तेमाल किया गया है। यही कारण है इसे कांस्य युगीन सभ्यता कहते हैं। दूसरा जो नाम आ जाता है इसका, ये आ जाता है सैंधव सभ्यता। इसका जो दूसरा नाम आ जाता है वो आ जाता है यहाँ पर सैंधव सभ्यता। सैंधव सभ्यता का मतलब क्या होता है? सैंधव सभ्यता का मतलब होता है सिंधु तथा उसके आसपास की नदियों, उसके आसपास की नदियों या कह सकते हैं सिंधु तथा उसकी सहायक नदियों के किनारे बसी हुई सभ्यता को किस नाम से जाना जाता है? सिंधु तथा उसकी सहायक नदियों के किनारे बसी हुई सभ्यता को हम सैंधव सभ्यता के नाम से जानते हैं। तो एक इसका नामकरण आ जाता है सैंधव सभ्यता। साथ ही साथ एक नया नाम हमें एक और नाम देखने को मिल जाता है, सिंधु सरस्वती सभ्यता के नाम से भी इसे कहा जाता है। सिंधु सरस्वती, क्योंकि घग्गर नदी आप जानते हैं ये पहले जो विलुप्त हो चुकी है सरस्वती नदी इस क्षेत्र में बहा करती थी, तो उसके आसपास में जो सभ्यता बसा हुआ करती है, बसी हुआ करती है, तो उसे क्या कहते हैं, सिंधु सरस्वती सभ्यता के नाम से जाना जाता है। इसका एक और नाम हमें देखने को मिल जाता है, इसका हमें ठीक है प्रस्तर धातु युगीन सभ्यता, एक नाम हमें मिल जाता है प्रस्तर धातु युगीन सभ्यता। अब प्रस्तर धातुयुगीन सभ्यता का मतलब क्या है? चालकोलिथिक सिविलाइजेशन या चालकोलिथिक एज, ठीक है। तो मानव ने विकास के क्रम में सबसे पहले पत्थरों का इस्तेमाल किया, पत्थरों के साथ इस्तेमाल किया। और एक टाइम ऐसा आएगा जब हम देखते हैं पाषाण काल से लेकर के मध्य पाषाण काल, फिर नौ पाषाण काल में पत्थरों के आकार एवं आकृतियों में, बनावट में हमें परिवर्तन देखने को मिलता है। इस क्रम में पहुंचते पहुंचते मानव ने क्या किया, अब धातुओं का इस्तेमाल करने लगे। मानव क्या करने लगा, अब धातुओं का मतलब इस्तेमाल करना। मतलब एक टाइम ऐसा आएगा जब पत्थर का इस्तेमाल हो रहा होगा, धीरे धीरे धातु का ज्ञान होगा, और धातु के ज्ञान के पश्चात क्या होगा, जब धातु का ज्ञान हो जाएगा तो धातुओं से धीरे धीरे उपकरण, औजार, उपकरण वगैरह बनना प्रारंभ हो जाएंगे। धीरे धीरे ये सभ्यता जब पीक पर, ऐसा एक समय आएगा पीक पर पहुंचेगी, तो वहां पर क्या है, वहां पर केवल क्या है, धातुओं की प्रयोग की बहुलता बढ़ जाएगी, जबकि क्या है, धीरे धीरे पत्थर के औजार कम होने लगेंगे। तो मतलब एक ऐसी सिविलाइजेशन जहां पर पत्थर के साथ साथ धातुओं का प्रयोग हुआ है, उसे किस नाम से जाना जाता है, उसे indus valley civilization के नाम से जाना जाता है, या उसे प्रस्तर धातुहीन सभ्यता के नाम से जाना जाता है। हड़प्पा सभ्यता के बारे में पहले हम चर्चा कर चुके हैं कि इसे हड़प्पा सभ्यता क्यों कहा जाता है। कारण क्या है कि हड़प्पा सभ्यता इसलिए इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर सर्वप्रथम जो खुदाई हुई थी, पहला जो उत्खनन हुआ था जिसको हमने आधार माना है, उसको किस नाम से जानता है, वो हड़प्पा था। और हड़प्पा को आधार मानने के मानने के उपरांत में क्या है, हम इसे धीरे धीरे हड़प्पा कहने लगे। हड़प्पा जैसा है ये, हड़प्पा जैसी चीजें मिली हुई हैं, ये वो ये जो मृदभांड है ये हड़प्पा जैसा है, ये जो यहाँ से मोहरें मिली हुई हैं हड़प्पा जैसे मिली हुई हैं, ये जो यहाँ पे उपकरण मिले हुए हैं हड़प्पा जैसे मिले हुए हैं, ये जो यहाँ पे जीवाश्म मिले हुए हैं वो हड़प्पा जैसे मिले हुए हैं। तो फिर हड़प्पा कहते कहते हम यूज टू हो गए और हम उसे किस नाम से जानने लगे, हड़प्पा के नाम से जानने लगे। ठीक है, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ कि सभ्यता का जो प्रथम खोजा गया स्थल है वो हड़प्पा है, जो रावी नदी के तट पर क्या है, जो रावी नदी के तट पर क्या है, स्थित है। ठीक है, जो रावी नदी के तट पर क्या है, खोजा गया स्थल हड़प्पा है, जो रावी नदी के नाम तट पर क्या है, स्थित है। आगे हम बढ़ते हैं तो आरंभिक वर्षों में देखा जाए तो हड़प्पा के कुछ हमें नगर खोजने के मिले, जैसे कि उस क्रम में मोहनजोदड़ो मिलता है, हड़प्पा मिलता है, लोथल मिलता है, कालीबंगा मिलता है, ढेर सारे हमें क्या है धीरे धीरे एक एक करके क्या है हमें नगर दिखाई देने मिलते हैं। नगर एक एक के विकास के क्रम में, उनकी खुदाई के क्रम में धीरे धीरे क्या है हमें एक पता चलता है कि इसका विस्तार एक बहुत बड़े भूभाग पर क्या है फैला हुआ है। अगर हम इसके चलते हैं कि हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की या हड़प्पा सभ्यता के बारे में सर्वप्रथम जानकारी हमें कहाँ से मिलती है, ठीक है, तो अगर हम जाते हैं तो पाते हैं कि हड़प्पा सभ्यता के बारे में अगर इसके इतिहास के बारे में हम जाते हैं तो पाते हैं कि हड़प्पा सभ्यता की जो जानकारी हमें सर्वप्रथम मिली है वो कब से मिली है, किसने सर्वप्रथम दिया है। तो इसमें एक क्वेश्चन भी पूछा गया है आपके पीसीएस में कि हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम, ठीक है, जिक्र किसने किया या सर्वप्रथम उल्लेख किसने किया। 1826 के आसपास में, 1826 में एक व्यक्ति हुआ करते थे जिनका नाम था चार्ल्स मैसन, जिनका नाम था चार्ल्स मैसन 1800, ठीक है, जिनका नाम क्या हुआ करता था, चार्ल्स मैसन नाम हुआ करता था। कब की बात है ये? ये 1826 की बात। चार्ल्स मैसन नामक एक व्यक्ति एक रास्ते से निकल रहे थे तो उन्होंने देखा कि कुछ दूर स्थल पर क्या है, कुछ लोग खुदाई कर रहे हैं और खुदाई से कुछ चीजें, ईंटें, पत्थर वगैरह निकाल रहे हैं और ला करके अपने घरों का निर्माण कर रहे हैं। इन्होंने इस बात का जिक्र किया, इस बात का देखा और इस बात का पहली बार जिक्र किया कि यहाँ पर जब गए देखे वहां से ईंटें पत्थर वगैरह निकल रही हैं। कोई वहां पर ईंट भट्ठे वगैरह नहीं हुआ करते थे कि ऐसा प्रमाण मिले कि यहाँ पर कोई ईंट भट्ठे वगैरह हो जहां से ईंट पत्थर वगैरह निकल रहे हैं।
इसको देख करके उनके दिमाग में कुछ कह सकते हैं सूझा और उन्होंने इस घटना का जिक्र किया। तो सबसे पहला जो हमें जानकारी मिलती है वो इसके बारे में कौन देता है, 1826 ईस्वी में चार्ल्स मैसन ने सबसे पहले इस घटना के बारे में उल्लेखित किया कि यहाँ पे कुछ तो जमीन के नीचे जरूर दफन है या कुछ ना कुछ राज है जिसके बारे में हमें पता करना चाहिए। लेकिन उस समय जो ब्रिटिश थे, उस समय जो हमारे यहाँ ब्रिटिश सरकार हुआ करती थी, उनका ध्येय व्यापार हुआ करता था, ठीक है, वो इन सब चीजों में नहीं पढ़ना चाहते थे, तो इसीलिए उनका ध्यान इनकी तरफ नहीं गया। आगे चल करके अठारह सौ तिरपन ईस्वी में, 1853 ईस्वी में एक व्यक्ति हुआ करते थे जिनका नाम है अलेक्जेंडर कनिंघम, जिनका नाम क्या है, अलेक्जेंडर कनिंघम। आप जानते हैं अठारह सौ तिरपन का ऐसा दौर जब भारत में रेलवे आया हुआ था, भारत में जो पहली रेलवे चलाई गई, जरा कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा कि भारत में पहली रेलवे कहां से कहां तक चलाई गई थी। तो यहीं पर क्या हुआ, ठीक है, अठारह सौ तिरपन चौवन के आसपास में रेलवे का विकास हो रहा था और एक लाइन बिछाई जा रही थी, कराची से लाहौर के बीच में एक रेलवे लाइन का निर्माण किया जा रहा था। यही इसी में दो इंजीनियर हुआ करते थे जिनका नाम था ब्रंटन ब्रदर्स करके जाना जाता है, ठीक है, William Brunton and Adam Brunton. तो दो व्यक्ति हुआ करते थे, उन्होंने एक स्थान पर देखा कि उन्हें कुछ, जब पटरियां बिछाई जाती हैं तो उस पर कुछ पत्थर वगैरह डाले जाते हैं, एक स्थान पर देखा कि उन्हें कुछ पत्थरों वगैरह की महसूस हुई, तो उन्होंने एक स्थान पर जाकर के खुदाई की और खुदाई के दरमियान उन्हें कुछ ऐसी चीजें मिली जिससे वो सरप्राइज हुए और उन्होंने इस बात की जानकारी अलेक्जेंडर कनिंघम को दी। अलेक्जेंडर कनिंघम ने अपने ऊपर लेवल पर इस बात की जानकारी दी, क्योंकि अलेक्जेंडर कनिंघम को थोड़ा इन सब चीजों से बड़ा लगाव हुआ करता था। कहते हैं जो जमीन के नीचे राज हुआ करते थे या खुदाई के दरमियान जो वस्तुएं मिलती थी उन्हें इन सबसे बड़ा लगाव हुआ करता था, तो उन्होंने इस बात की भी जानकारी दी। लेकिन उस समय के ब्रिटिश सरकार, उस समय जो अधिकारी हुआ करते थे, उन्होंने कहा कि अगर कुछ बहुमूल्य वस्तुएं निकलते हैं तो आप इनको दीजिए, हम कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी जो कलकत्ता में स्थापित किया गया था, हम वहां पर इसको जमा करा देंगे। जो बहुमूल्य चीजें होंगी उसको इंग्लैंड भेज देंगे और बाकी की जो चीजें होंगी, ठीक है, वो इनको हम वहां पे जमा करा देंगे। लेकिन अध्ययन के लेकर के इन पर कोई एक देखा जाए तो विस्तृत चर्चा यहाँ भी देखने को नहीं मिलती है। फिर ये बात ऐसी ही रह गई, लेकिन पुरातत्व के रूप में कह सकते हैं, खुदाई के रूप में इन्होंने काम बड़ा उल्लेखनीय है अलेक्जेंडर कनिंघम को। इसीलिए अलेक्जेंडर कनिंघम को भारतीय पुरातत्व का पिता भी कहा जाता है। ये क्वेश्चन पूछा गया है आपके प्रीलिम्स में, ये क्वेश्चन पूछा गया है कि भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है, तो भारतीय पुरातत्व का पिता, ठीक है, the father of Indian archaeologist, ये कौन जाने जाते हैं, नोन एज अलेक्जेंडर कनिंघम। तो अठारह सौ तिरपन चौवन में इनका भी जिक्र है, उसके साथ साथ ब्रंटन बंधुओं का भी क्या है उल्लेख हमें देखने को मिलता है।
सारी चीजें ऐसे चल रही थी। लेकिन इस पर अगर देखा जाए क्रमिक रूप से अगर देखा जाए तो 1921 में, ठीक है, 1921 में अगर देखा जाए तो क्रमिक रूप से इस पे क्या हुई है, खुदाइयाँ हुई हैं। 1921 में क्या हुई है, क्रमिक रूप से इस पे क्या हुई है, खुदाइयाँ हुई हैं, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता के, चलिए वो स्लाइड नहीं है, मैं ऐसे ही बताता हूँ, ठीक है। तो जैसा कि हमने बताया कि 1826 में चार्ल्स मैसन ने, चार्ल्स मैसन ने सर्वप्रथम क्या किया था, चार्ल्स मैसन ने सर्वप्रथम इस घटना के बारे में जिक्र किया। उसके साथ साथ अठारह सौ तिरपन ईस्वी में, अठारह सौ तिरपन ईस्वी में अलेक्जेंडर कनिंघम का क्या आता है, अलेक्जेंडर कनिंघम का नाम आता है। यहाँ पर indus valley civilization के खोज में अलेक्जेंडर कनिंघम का नाम आता है। उसके साथ साथ उसके साथ साथ इसके अगर क्रम को देखा जाए तो 1921 में इससे सबसे पहला जो स्थल खोजा गया वो हड़प्पा नामक स्थल खोजा गया। किसने खोजा ये? दयाराम साहनी के नेतृत्व में, दयाराम साहनी के नेतृत्व में इस स्थल की क्या होती है, खुदाई होती है। हमने आपको पहले ही बताया कि हड़प्पा नामक स्थल की क्या की गई, सर्वप्रथम क्या की गई, सर्वप्रथम खोज की गई। सर्वप्रथम क्या की गई, खोज की गई। तो 1921 ईस्वी में, 1921 ईस्वी में हड़प्पा नामक स्थल की खोज किसने की, हड़प्पा नामक स्थल की खोज दयाराम साहनी के नेतृत्व में क्या किया गया, दयाराम साहनी के नेतृत्व में क्या किया गया, सर्वप्रथम इसको खोजा गया। साथ ही साथ 1922 ईस्वी में, 1922 ईस्वी में एक दूसरी साइट खोजी गई जिसका नाम है मोहनजोदड़ो, जिसका नाम क्या है, मोहनजोदड़ो हुआ करता है, जो कि ये भी पाकिस्तान में, हड़प्पा की भी लोकेशन क्या है, पाकिस्तान है, और मोहनजोदड़ो की भी लोकेशन क्या है, पाकिस्तान है। तो मोहनजोदड़ो की खोज किसने की, मोहनजोदड़ो की खोज राखल दास बनर्जी जी ने किया। मोहनजोदड़ो की खोज किसने किया, राखल दास बनर्जी जी ने मोहनजोदड़ो की क्या की थी, खोज की थी, ठीक है। तो हड़प्पा नामक स्थल की खोज किसने की, दयाराम साहनी ने। मोहनजोदड़ो की खोज किसने की, राखल दास बनर्जी में। 1921 से ये जानकारी हमें प्रकाश में आने लगी और इसके भी इस कह सकते हैं हड़प्पा सभ्यता का हमने एक विस्तृत अध्ययन करना क्या किया, प्रारंभ किया। अभी तक क्या है, जो दौर जाना जाता था 1921 से पहले कि सबसे जो हमारा इतिहास शुरू होता है वो कहाँ से शुरू होता है, वैदिक सिविलाइजेशन से शुरू होता है, वैदिक सभ्यता से या कह सकते हैं वैदिक एरा से शुरू होता है। लेकिन यहाँ पर एक क्रांतिकारी, यहाँ पर एक क्रांतिकारी खोज या कह सकते हैं क्रांतिकारी परिवर्तन देखने को मिलता है, और जिसके माध्यम, ठीक है, जिसके माध्यम से पता चलता है कि हड़प्पा सभ्यता क्या हुआ करता था। हड़प्पा सभ्यता ठीक है, सबसे पुरानी सभ्यता हुआ करती थी, जो कि क्या है, जो कि कितनी पुरानी है, लगभग अभी हम इस पर चर्चा कर रहे हैं कि जो कि कितनी पुरानी है, लगभग ये 2350 बीसी से लेकर के 1750 के मध्य क्या है, यह सभ्यता पूरी तरीके से पनपी रही है। ठीक है, जैसा कि इसमें लिखा है कि तब पुराविदों ने इस सभ्यता के प्रथम खोजे गए स्थल का नाम इस हड़प्पा सभ्यता रखा, क्योंकि यह क्या है, यह इतिहास की परंपरा का पालन करता है और इस सभ्यता का नाम उपयुक्त रहा। और ये क्या है, किसी भौगोलिक क्षेत्र को इंगित नहीं करके क्या है, पूरे पूरे पूरी एक सभ्यता का क्या कर रहा है, ये नेतृत्व कर रहा था। अगर देखा जाए तो हड़प्पा सभ्यता जो है, हड़प्पा सभ्यता का विस्तार भारतीय उपमहाद्वीप में, भारत के साथ साथ पाकिस्तान, अफगानिस्तान, अफगानिस्तान तक क्या है हमें देखने को मिलता है भारत में। ठीक है, सबसे ज्यादा जो पुरास्थल हमें प्राप्त होंगे, ठीक है, वो सबसे ज्यादा पुरास्थल हमें भारत और पाकिस्तान से प्राप्त होंगे। कुछ एक दो पुरास्थल जो है हमें कहाँ से प्राप्त होते हैं, वो अफगानिस्तान से क्या होते हैं, प्राप्त होते हैं। जैसे इसमें लिखा हुआ है कि सभ्यता के सर्वाधिक पुरास्थल भारत से और इसके बाद क्या है, पाकिस्तान से। लेकिन खोज जो शुरू हुई है उस समय का भारत, उस समय का भारत यानी 1921 का भारत, तो भारत पाकिस्तान कुछ था ही नहीं, ठीक है, उसमें टोटल ओवरऑल भारत था। तो पहला खोजा गया पुरास्थल कौन हुआ करता था, हड़प्पा हुआ करता था। दूसरा स्थल कौन सा हुआ करता था, मोहनजोदड़ो हुआ करता था। अब अगर हम सभ्यता का विस्तार देख लेते हैं, अगर हम सभ्यता का विस्तार देखें कि सभ्यता का विस्तार, ठीक है, कहाँ तक की सभ्यता फैली हुई है, तो सभ्यता का विस्तार, ये सभ्यता अगर देखा जाए, अगर हम मैप लगाते हैं तो मैप ये जम्मू कश्मीर का क्षेत्र है, ठीक है। जम्मू कश्मीर का एक जिला पड़ता है जिसका नाम है मांडा, ठीक है, ये जम्मू कश्मीर में पड़ता है और ये चिनाब रिवर के किनारे पड़ता है। कौन सी रिवर है? चिनाब रिवर के किनारे। अगर हम सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार देखते हैं तो उत्तर से अगर दक्षिण की तरफ आते हैं, उत्तर से दक्षिण की तरफ आते हैं तो जम्मू कश्मीर के मांडा जिला से लेकर के यहां पर महाराष्ट्र का एक क्षेत्र है, महाराष्ट्र का एक क्षेत्र है जिसका नाम है पड़ता है दाइमाबाद। कौन सा नाम पड़ता है? दाइमाबाद, जो कि परवरा नदी के किनारे स्थित है। जो कि किस नदी के किनारे स्थित है? परवरा नदी के किनारे स्थित है। तो जब अगर देखा जाए indus valley civilization का विस्तार कहां से कहां तक है, तो indus valley civilization का विस्तार उत्तर में जम्मू कश्मीर के मांडा जिला से लेकर के दक्षिण में महाराष्ट्र के दाइमाबाद परवरा नदी के किनारे तक विस्तृत है। अगर हम इसके साथ साथ इसके साथ साथ अगर हम जाते हैं अगर हम जाते हैं और हम लेते हैं कि इसका पश्चिम से लेकर के पूर्व तक का इसका क्या विस्तार रहा है, तो हम पाते हैं कि पाकिस्तान का एक प्रांत है जिसका नाम है बलूचिस्तान। पाकिस्तान के अगर देखा जाए तो सबसे पश्चिम में पड़ता है, ये देखिएगा इस वाले क्षेत्र में, इधर क्षेत्र में पड़ता है, ठीक है। और इसका एक क्षेत्र का नाम है जिसका नाम है सुतकांगेडोर।
क्या नाम है इसका? सुतकांगे डोर, जो कि दास्क नदी के किनारे स्थित। या कहीं कहीं कुछ किताबें ये लिख देती हैं कि सर ये कहां पर स्थित है, सर ये मकरान तट के किनारे स्थित, ठीक, मकरान तट के किनारे स्थित। तो अगर देखा जाए indus valley civilization का विस्तार पश्चिम में, पश्चिम से देखा जाए तो पश्चिम के पाकिस्तान से, पाकिस्तान के बलूचिस्तान के, बलूचिस्तान के सुतकांगेडोर दास्क नदी से लेकर के, मकरान तट से लेकर के, दास्क नदी से लेकर के, और ये कहां तक विस्तृत है? अगर हम पूरब की तरफ आते हैं तो पूरब में ये पड़ता है आपका यूपी, और यूपी का एक जिला है जिसका नाम है मेरठ, और मेरठ का एक क्षेत्र है जिसका नाम है आलमगीरपुर। जिसका क्या नाम है? जिसका नाम है भैया आलमगीरपुर। ये हिंडन नदी के किनारे स्थित है। किस नदी के किनारे स्थित है? ये हिंडन नदी के किनारे स्थित है। हिंडन जो कि यमुना नदी की क्या है? सहायक नदी है, ठीक है। तो अगर देखा जाए, देखा जाए अगर हम इसको एक स्टेटमेंट में बनाते हैं कि इसका विस्तार देख लेते हैं, तो पहले उत्तर से दक्षिण की तरफ आते हैं, तो उत्तर से दक्षिण से indus valley civilization का विस्तार जो है, भौगोलिक विस्तार इसका देख लेते हैं, जियोग्राफिकल एक्सटेंशन इसका देखते हैं, तो पाते हैं जम्मू कश्मीर के मांडा जिला से लेकर के और ये महाराष्ट्र के दाइमाबाद तक क्या है, विस्तृत है। साथ ही साथ ये पश्चिम से पूर्व की तरफ चलते हैं तो पश्चिम के पूर्व की तरफ जाने पर पता चलता है कि ये पाकिस्तान के बलूचिस्तान के, पाकिस्तान के बलूचिस्तान के सुतकांगे डोर मकरान तट से लेकर के उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले के आलमगीरपुर हिंडन नदी के किनारे तक ये विस्तृत है। अब आप देखिएगा कितनी बड़ी सिविलाइजेशन। अगर इसकी हम देखते हैं उत्तर से दक्षिण की लंबाई देखते हैं तो लगभग 1400 किलोमीटर तक का विस्तृत पाते हैं, और देखिए पूरब से पश्चिम तक का इसका विस्तृत देखते हैं तो लगभग 1600 किलोमीटर, मतलब इतना इसका क्या है, इतना बड़ा इसका क्षेत्र। आप समझ सकते हैं कि कितनी विशाल सभ्यता का, ठीक है, कितनी विशाल सभ्यता क्या है, डेवलप फॉर्म में हुआ करती थी। कहां पर? भारतीय उपमहाद्वीप में, भारतीय उपमहाद्वीप में। अगर हम पाते हैं जैसा कि ऊपर लिखा हुआ है, ऊपर है, ठीक है, सीमा के लिए एक फिगर बना हुआ है, आप यहां पर देख सकते हैं, ठीक है, यहां पर क्या है आप देख सकते हैं। हड़प्पा सभ्यता की सीमाएं कहाँ हैं? तो जम्मू कश्मीर का, जम्मू कश्मीर का मांडा जिला है, और यहाँ पर हम लिख सकते हैं चिनाब नदी। क्या लिख सकते हैं? चिनाब नदी, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर के मान उत्तरी सीमा, और दाइमाबाद क्या है? दाइमाबाद परवरा नदी लिख सकते हैं यहाँ पर, महाराष्ट्र का विकसित है। यहाँ पर हम दास्क नदी या फिर कह सकते हैं दास्क रिवर, और या फिर हम इसको क्या कर सकते हैं, मकरान तट कर सकते हैं। इसको क्या कर सकते हैं, मकरान तट तक क्या है ये विस्तृत है। साथ ही साथ ये आलमगीरपुर किस नदी के किनारे विस्तृत है, ये हिंडन नदी के किनारे स्थित है। हिंडन नदी जो किसकी सहायक नदी है, यमुना की सहायक नदी है। यमुना किसकी सहायक नदी, यमुना, यमुना गंगा की सहायक नदी। गंगा कहाँ जाती है, गंगा बंगाल में जाकर के गिर जाती है। तो हमने देख लिया, हमने देखा कि सभ्यता का विस्तार पश्चिम में सुतकांगे डोर, पाकिस्तान के बलूचिस्तान से लेकर पूर्व में आलमगीरपुर तक विस्तृत है, 1600 किलोमीटर तक, ठीक है। और उत्तर में जम्मू कश्मीर से लेकर दक्षिण में दायमाबाद तक 1400 किलोमीटर लंबे क्षेत्र पर इसका उदय हुआ था। इस सभ्यता का क्षेत्रफल लगभग पंद्रह लाख नौ सौ करके है, ठीक है, नब्बे, तो लगभग 16 लाख वर्ग किलोमीटर के आसपास में इसका है। और इस सभ्यता का जो विस्तार देखने को मिलता है भारत में, पंजाब में देखने को मिलता है, हरियाणा में देखने को मिलता है, राजस्थान में देखने को मिलता है, गुजरात में देखने को मिलता है, महाराष्ट्र में, उत्तर प्रदेश का तो अभी हमने जिक्र भी किया है, ठीक है। उत्तर प्रदेश का हुलास नगर हो गया, आलमगीरपुर हो गया, ये सब पूरा स्थल है, यहाँ पर देखने को मिलता है। पाकिस्तान में अगर देखा जाए तो पश्चिमी पाकिस्तान, पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान प्रांत और अफगानिस्तान में मुंडी काक और सुरतुधाय दो पुरा स्थल हैं जो मुख्य रूप से indus valley civilization से क्या है, जुड़े हुए माने जाते हैं, indus valley civilization से जुड़े हुए माने जाते हैं। आगे हम बढ़ते हैं तो हड़प्पा सभ्यता के, ठीक है, हड़प्पा सभ्यता के जो सर्वाधिक पुरा सरस्वती नदी घाटी में पाए गए हैं सर्वाधिक पुरास्थल, और किसी एक प्रांत में अगर देखा है तो सर्वाधिक पुरास्थल गुजरात से प्राप्त हुए हैं। अभी बड़ा चर्चा में भी रहा है, गुजरात बड़ा चर्चा में रहा है। गुजरात का एक स्थान क्या है, लोथल क्या है, बड़ा चर्चा में रहा। लोथल के साथ साथ धौलावीरा क्या है, चर्चा में रहा। तो ये सारी चर्चा में रहे, अभी उस पर हम भी चर्चा करेंगे, उस पर भी क्या हम एक चर्चा करेंगे। जो गुजरात से प्राप्त हुए, गुजरात में एक स्थान है, गुजरात में, ठीक है, गुजरात में एक है स्थान लोथल, जिसको हम सिंधु घाटी सभ्यता का क्या कहते हैं, ये बंदरगाह हुआ करता था, या क्या कह सकते हैं इसको, इसको हम डॉकयार्ड के नाम से जानते हैं, ठीक है, या इसको हम बंदरगाह के नाम से क्या है, डॉकयार्ड के नाम से या बंदरगाह के नाम से इसे हम जानते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के महत्वपूर्ण स्थल, भौगोलिक स्थिति और वहां से लाए गए वस्तुओं के बारे में क्या है हम चर्चा करेंगे। नगर नियोजन जो सबसे बड़ी विशेषता रही है indus valley civilization की, वो नगर नियोजन को लेकर के रही है। नगर नियोजन को indus valley civilization की विशेषताओं में अगर देखा जाए तो नगर नियोजन इसकी सबसे बड़ी विशेषता रही है। ऊपर हम बताते हैं आपको, ठीक है। अगर हम यहाँ पर फीचर्स में देख लेते हैं, विशेषताएं में यहाँ से आपके मेंस के क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। नगर नियोजन विशेषताएं के लेकर के क्वेश्चन पूछे गए हैं।
तो शहर का विभाजन जो है, यहाँ का जो शहर है, शहर का विभाजन हमें दो भागों में देखने को मिलता है। एक को हम पूर्वी टीला के नाम से जानते हैं और दूसरे को हम क्या है, पश्चिमी टीला के नाम से जानते हैं। ठीक है, पश्चिमी टीला के नाम से जानते हैं। एक को पूर्वी टीला और दूसरे को क्या है, दूसरे को हम पश्चिमी टीला के नाम से हम जानते हैं। अब क्या विशेषता है शहर का जो मोस्टली हमें देखने को मिलता है, एक दो नगरों को छोड़ दिया जाए तो हर जगह हमें यही देखने को मिलता है कि शहर का दो भागों में विभाजन है, एक पूर्वी टीला और एक पश्चिमी टीला में। पश्चिमी टीला में जो वगैरह हमें देखने को मिला है, यहाँ पे हमें दुर्ग वगैरह देखने को मिला है। दुर्ग का मतलब कह सकते हैं फोर्ट वगैरह देखने को मिलता है, जिससे पता चलता है कि हो सकता है प्रशासनिक वर्ग के जो अधिकारी लोग हैं या प्रशासन के जो लोग हैं वो किस क्षेत्र में रहते हैं, वो पश्चिमी टीला, पश्चिमी क्षेत्र में हिस्से में रहते हैं। और पूर्वी टीला जो थी वो क्या है, हमें आम लोगों की बस्ती दिखाई पड़ती है। पूर्वी टीला में क्या है, हमें आम लोगों की बस्ती या कह सकते हैं आम लोग यहाँ पर क्या है, आम लोग यहाँ पर रहा करते थे। ये सबसे बड़ी विशेषताएं मिली। उसके साथ साथ आपने बचपन में पढ़ा ही होगा कि सड़कों का जाल यहाँ पर बिछा हुआ था, ग्रिड सिस्टम पर आधारित हुआ करती थी सिविलाइजेशन, जैसा कि हमें विशेषताओं में, नगर नियोजन की विशेषताओं में हो जाएंगे कि सिंधु सभ्यता के नगर जो हैं वो विश्व के प्राचीनतम सुनियोजित नगर है। ऐसा प्रतीत है कि क्या है, किसी इसके नगरों का निर्माण किसी संस्था के द्वारा वेल प्लान्ड करके, मतलब बहुत ही अच्छी तरह सिस्टमैटिक ढंग से इसका क्या किया गया है, इस सभ्यता का क्या है, निर्माण किया गया है। सड़कें सीधी हुआ करती थी, सड़कें सीधी हुआ करती थी, एक दूसरे को क्या करती थी, समकोण पर काटती थी। सड़कें क्या है, सड़कें हमें यहाँ पर सीधे दिखाई देती हैं। सड़कें जो होती थी, सड़कें एकदम सीधी हुआ करती थी और एक दूसरे को क्या करती थी, एक दूसरे को कह सकते हैं समकोण पर काटती थी। हमें सड़कों के किनारे इनकी जल निकासी व्यवस्था के लिए देखने को मिला है कि सड़कों के किनारे हमें क्या है, ये नालियों के भी क्या है, प्रमाण मिले हुए हैं। ठीक है, सड़कें एक दूसरी दिशा में समकोण पर काटती थी और नगर को अनेक वर्गाकार, आयताकार, चतुर्भुजाकार, इन सब खंडों में क्या करती थी, इन सभी खंडों में विभाजित करती थी। साथ ही साथ सिंधु सभ्यता में सर्वाधिक चौदह सड़क मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है, जिसकी चौड़ाई लगभग 10 मीटर तक हमें देखने को मिली है। और इसको कहा जाता है कि हो सकता है यह राजपथ हो, क्योंकि हम जानते हैं कि indus valley civilization की, indus valley civilization की जो कैपिटल मानी जाती है वो किसको माना जाता है, वो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को इसकी कैपिटल मानी जाती है। इसको ट्विंस कैपिटल कहा जाता है, यानी कि जुड़वा राजधानी के रूप में इसको जाना जाता है, जुड़वा राजधानी के रूप में जाना जाता है।
हमने आपको बताया कि हमने आपको बताया कि जैसे कि क्या है, सड़कें क्या हुआ करती थी, एक दूसरे को समतोल पे काटती थी, सड़कों के किनारे नालियाँ बनी होती थी, साथ ही साथ सड़कों के किनारे जो मकान बने होते थे, मकान के दरवाजे सड़कों की तरफ ना खुल करके पीछे की तरफ गलियों में खुलते थे, ठीक है। और यहाँ पर हमें दो मंजिला मकान के क्या मिले हैं, प्रमाण मिले हैं, ढेर सारे हमें दो मंजिला मकान के प्रमाण मिले हैं जिसमें चार पांच कमरे हुआ करते थे, ठीक है। आंगन, रसोई घर, एक किनारे ऐसे ऐसे कमरे होते थे, बीच में क्या है, आंगन के भी प्रमाण मिले हैं। साथ ही साथ स्नानागार हमें मिला हुआ है, कुएं मिले हुए हैं, कुछ घरों में बड़े शौचालय भी बनाए जाते थे। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितने ज्यादा ये आ, मतलब उन्नत फॉर्म में हुआ करता था कि घरों में शौचालय का भी निर्माण कर रहे हैं। और आप जानते हैं अभी अगर दो दशक तीन दशक छोड़ दिया जाए पिछले बीस तीस सालों में, तो इससे पहले क्या थे, अभी पिछले एक दशक में स्वच्छता को लेकर बड़ा जोर दिया गया है, ठीक है। शौचालय के लिए अनुदान दिए जा रहे हैं सरकार को, ग्रामीण क्षेत्रों में अदरवाइज शौचालय नहीं हुआ करते थे, ठीक है। सोचिए ये उतने डेवलप फॉर्म में हुआ करते थे कि ये घरों में इनके क्या है, शौचालय बनाए जाते थे, ठीक है। और जैसा कि अभी हमने बताया कि मकानों के दरवाजे सड़कों पर ना खुल करके क्या है, पीछे की तरफ गलियों में खुलते थे, पीछे की तरफ क्या है, गलियों में खुलते थे, ठीक है। हमें यहाँ पर मकान जो मिले हुए हैं, दो मंजिला मकान के प्रमाण मिले हुए हैं, साथ ही साथ हमें पक्की ईंटों के प्रयोग मिले हैं, पक्की ईंटों के प्रयोग मिले हैं और उनका जो रेशियो हुआ करता था फोर अनुपात टू अनुपात वन, ठीक है। ये इनका, इनकी ईंटों का एक निश्चित, ऐसा नहीं था कि कैसे भी ईंटों का निर्माण किया जाएगा, ठीक है। इनका क्या है, ईंटों का एक निश्चित अनुपात में इससे इनका निर्माण होता था। साथ ही साथ हमें क्या है, अलंकृत ईंटें, डिजाइंड ईंटें देखने को मिलती हैं। जैसा कि अभी आप लोग जानते हैं कि अगर आप लोग अपने क्षेत्र में पाएंगे तो देखेंगे कि ईंटे में कहीं जियो लिखा होता है, कहीं टाटा लिखा होता है, जियो और टाटा को पता ही नहीं, इवन नोकिया लिखा होता है, एप्पल के ईंटें आ जाते हैं, उनको खुद ही नहीं पता उनने कब ठेका लगवाया। लेकिन ना, इसमें क्या है, यहाँ पर प्रमाण हमें देखने को मिलते हैं, यहाँ पे डिजाइंड ईंटें, अलंकृत ईंटों के प्रमाण हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। जैसा कि हमने बताया इनका जो रेशियो हुआ करता था अनुपात का चार अनुपात दो अनुपात एक अनुपात क्या है हुआ करता था, ठीक है। अगर हम प्रमुख नगरों के विशेषता पर जाते हैं, प्रमुख नगरों के विशेषता पर जाते हैं तो हड़प्पा सभ्यता, जैसा कि हमने बताया कि इनकी जो सबसे मुख्य विशेषता मिली है कि शहर का दो भागों में विभाजन, पश्चिमी टीला और पूर्वी टीला, ठीक है। वेस्ट और ईस्ट में इनका क्या क्या था, विभाजन किया जाता था। तो जो वेस्ट साइड था, जैसे कि अभी आप इस ऐसे अंदाजा लगा सकते हैं कि आप जिस शहर में रहते होंगे, जिस कस्बे में रहते होंगे, उस कस्बे का एक, एक हिस्सा होता है जो सिविल लाइन या पुलिस लाइन के नाम से जाना जाता है, जहां पर आप देखेंगे काफी ज्यादा डेवलप फॉर्म में आ, वहाँ के जो नगर निगम होते हैं, नगर पंचायत होती है, वहाँ पे बिल्डिंगें भवने बने होते हैं। तो बस ऐसे कर सकते हैं। सबसे क्रीमी जो लेयर, जो अधिकारी वर्ग लोग हुआ करता था, वो पश्चिमी टीला में रहता था। और दूसरा क्या है, पूरब का निचला नगर मिलता है। निचला नगर क्या होता था भैया, ये आम लोगों का क्या हुआ करता था, ये आम लोगों का क्या हुआ करता था, नगर हुआ करता था। दुर्ग क्षेत्र से बाहर उत्तर में एक टीले के उत्खनन के कुछ महत्वपूर्ण अवशेष प्राप्त हुए हैं। जैसे कि हमें यहाँ से मिला है कि यहाँ पर मजदूरों के लिए रहने के लिए घर भी अलग से श्रमिक आवास के प्रमाण हमें मिले हुए हैं और कुल पंद्रह मकान हमें यहाँ से प्राप्त हुए हैं, ठीक है। और इसी के पास से, इसी के पास से हमें सोलह भट्टियां प्राप्त हुए जिसमें कोयले और आ, कंड की हमें राख मिली है। इसे कहा जाता है कि हो सकता है इसे तांबा गलाया जाता था, तांबा गला करके हो सकता है टिन के साथ मिला करके यहाँ पर कांसे का हो सकता है निर्माण किया जाता था। उसके साथ साथ मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो का भी जो देखिए सेम विशेषता फॉलो कर रहा है। मोहनजोदड़ो का भी नगर दो खंडों में विभाजित हुआ करता था। पश्चिम में दुर्ग क्षेत्र था और पूरब में निचला नगर। दुर्ग क्षेत्र से हमें सार्वजनिक इमारतें प्राप्त हुई हैं, साथ ही साथ विशाल स्नानागार जिसको हम क्या कहते हैं अजूबा कहा गया है। इतिहासकारों ने इसे कहा गया भैया ये अजूबा है, विशाल स्नानागार, एक बड़ा सा स्नानागार जिसमें उतरने के लिए सीढ़ियां लगी हुई हैं। तो हो सकता है इसके दो तीन प्रमाण हो सकता है, ठीक है। ये प्राकृत तो पूजक थे, अभी हम आगे धार्मिक जीवन पर जब चर्चा करेंगे तो हम आपको बताएंगे। प्राकृत पूजक तो थे, साथ साथ हो सकता है जल की पूजा करते रहो या किसी विशेष अवसर पर, या किसी विशेष अवसर पर हो सकता है इकट्ठा होकर के सामूहिक स्नान करते रहे हों। इसका ये भी प्रमाण हमें क्या है, इससे ये भी हमें पता चलता है अगर हम धर्म के हिस्से से सोचेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पक्की ईंटों से निर्मित सिंधु सभ्यता की सबसे सुंदर कृति मिली हुई है। ये 180 फीट लंबी और 108 फीट क्या रही है, चौड़ी रही है, जिसको हम विशाल स्नानागार, देख लीजिएगा आप फिगर में देखिएगा, ठीक है, जिसको हम विशाल स्नानागार की श्रेणी में क्या है, विशाल स्नानागार की श्रेणी में रखते हैं। इसके मध्य एक तालाब है और तालाब लगभग 12 मीटर लंबा, 7 मीटर चौड़ा और लगभग 2.5 मीटर गहरा हुआ करता है, ठीक है। तालाब से पहुंचने के लिए सीढ़ियां लगी हुई हैं। अगर आप किसी स्थानों पर जाइए, जैसे धार्मिक स्थानों पर जाते हैं आप, आप किसी भी धार्मिक स्थान पर चले जाइए तो हमें आवरण वगैरह देखने को मिलता है कि विशेष मौके पर मौनी अमावस्या हो गया या मकर संक्रांति हो गया, इन पे स्नान का आयोजन किया जाता है। प्रयागराज ले लीजिए, अयोध्या ले लीजिए, सीतापुर ले लीजिए, इन सब क्षेत्रों में आपको मिल जाएंगे। तो कुछ हो सकता है इनका एक हो सकता है ये किसी विशेष अवसर पर इकट्ठा होकर के क्या करते रहे होंगे, सामूहिक स्नान भी करते रहे होंगे, ठीक है। साथ ही साथ हमें एक विशाल अन्नागार मिला हुआ है। अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कितने डेवलप फॉर्म में हुआ करते थे। ये अनाज का स्टोर भी करते थे ताकि अगर कभी विषम परिस्थितियां आ जाएं, विषम परिस्थितियां आ जाएं, अनाज की आवश्यकता महसूस हो तो क्या करेंगे, क्या उसके लिए एक अन्नागार के भी क्या है, अन्नागार के भी हमें यहाँ पर प्रमाण प्राप्त हुए हैं। पुरोहित आवास भी मिले हुए हैं, पुरोहित आवास भी मिले हुए हैं। तो ये ढेर सारे फीचर्स हैं, चाहे वो चन्हूदड़ो हो, लोथल हो, ठीक है, ये ढेर सारे फीचर्स हैं।
अगर हम इनके थोड़ा सा धार्मिक जीवन की तरफ मूव करते हैं, ठीक है, सामाजिक जीवन की तरफ और धार्मिक जीवन की तरफ मूव करते हैं, तो जो indus valley civilization था वो हमें इसके प्रमाण मिलते हैं कि यहाँ पर मातृ सत्तात्मक, मातृ सत्तात्मक व्यवस्था देखने को मिली। मातृ सत्तात्मक का मतलब है यानी कि यहाँ पर स्त्रियों की स्थिति काफी अच्छी हुआ करती थी। यहाँ पर लोग मातृ देवी की स्थापना करते हैं, ठीक है, यहाँ पर मातृ देवी की पूजा करते हैं, मातृ देवी के हमें प्रमाण मिले हैं। साथ साथ समाज, इससे पता चलता है समाज कैसा हुआ करता था, समाज मातृ सत्तात्मक हुआ करता था। समाज को चार भागों में बांटा जा सकता है। विद्वान वर्ग हुआ करता था, पुरोहित, वैद्य, शिक्षक, ज्योतिषी हुआ करता था, साथ साथ योद्धा वर्ग हुआ करता था, व्यापारी एवं शिल्पी वर्ग एवं श्रमिक वर्ग, चार भागों में, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जो विभाजन किया गया है वो मोस्टली हो सकता है कि कर्म के आधार पर इसका विभाजन हमें देखने को मिलता है। लेकिन इन सब में सबसे ज्यादा जो महत्वपूर्ण स्थान रहा है वो व्यापारी वर्गों का रहा है। व्यापारी, क्योंकि आप जानते हैं indus valley civilization एक व्यापारिक नगरी हुआ करती थी, ठीक है, व्यापारिक नगरीय बस्ती हुआ करती थी, तो सीधा सीधा व्यापार का बहुत बड़ा इनका रोल हुआ करता था। तो ये सामाजिक जीवन के बारे में है, ठीक है। भोजन, वस्त्र, सैंधववासी हमें मांसाहारी शाकाहारी दोनों प्रकार के प्रमाण मिलते हैं। मांस, मछली, दूध का प्रयोग करते हुए दिखाई मिलते हैं। औषधियों के रूप में सलाजी समुद्र के फेन एवं नींबू का प्रयोग करते रहे होंगे, ऐसा प्रमाण मिलता है या ऐसा हम अंदाजा लगाते हैं। ऐसा देखिए कहीं भी हमें लिखित प्रमाण नहीं मिला हुआ। अगर हम indus valley civilization की लिपि की बात करें, स्क्रिप्ट की बात करें, तो indus valley civilization जो लिपि हमें मिली हुई है वो क्या मिली हुई है, पिक्टोग्राफिकल फॉर्म में चित्रात्मक लिपि मिली हुई है। ऐसा अभी तक इसे पढ़ा नहीं जा सका है। ध्यान दीजिएगा, सर्वप्रथम वेडिल महोदय ने इसको पढ़ने का प्रयास किया है, पर अभी तक इसको क्या है, इसको अभी तक पूरी तरीके से पढ़ा नहीं जा सका है। यही कारण है कि indus valley civilization को हम आद्य ऐतिहासिक सभ्यता, प्रोटो हिस्टोरिकल पीरियड के नाम से भी जानते हैं। इसको हम आद्य ऐतिहासिक सभ्यता के नाम से भी कह सकते हैं, ठीक है। वस्त्र में सिंधु सभ्यता में किसी भी स्थल से निर्मित वस्त्र के साक्ष्य नहीं मिले हैं, लेकिन हाँ ध्यान दीजिएगा, ये प्रमाण मिला हुआ कि सूती वस्त्रों का ये प्रयोग करते रहे, सूती का प्रयोग ये करते रहे, ठीक है। सूती एवं ऊनी दोनों प्रकार के वस्त्र पहनते थे। मोहनजोदड़ो से चांदी की डिबिया के अंदर लाल रंग के कपड़े का क्या है, साक्ष्य प्राप्त किया है, ठीक है। ऐसा हम गेस अंदाजा लगा सकते हैं कि स्त्रियां जो हुआ करती थी वो स्कर्ट नुमा क्या है धारण करती थी, साल जैसा वस्त्र पहनती रही होंगी, साल जैसा वस्त्र क्या करती रही होंगी, धारण करती रही होंगी। आभूषण भैया यहाँ से तो मिला हुआ है। स्त्रियों की स्थिति अच्छी थी, आभूषण वगैरह पहनती थी, मनका, कारखाने, गुड़िया, इन सब के प्रमाण मिलते हैं। रंजन सलाका, काजल, इन सब का इस्तेमाल करते थे, लिपस्टिक पाउडर और काजल के भी इस्तेमाल करने के भी क्या है हमें प्रमाण हमें यहाँ पे मिलती हैं, ठीक है। उसके साथ साथ कीमती पत्थरों, साधारण पत्थरों, मिट्टी और हाथी दांत से आभूषण बनाए जाते थे।
मुख्य आभूषणों में हा, हार, बाजूबंद, बालपिन, अंगूठी, चूड़ियां इत्यादि का प्रयोग करते थे और उसके साथ साथ सोने का बना हुआ छह लड़ियों वाला यहाँ पर हार प्राप्त हुआ। तो मतलब ये इससे ये भी समझ सकते हैं कि सोने का ज्ञान इनको था, इनको क्या है, मनके वगैरह का ज्ञान इनको था, चांदी का ज्ञान इनको था। इससे ये भी पता चलता है कि इन सब धातुओं से क्या थी, ये परिचित थे। सोना से परिचित हुआ करते थे, चांदी से, तांबा से और कांसे से, ठीक है, कांसे से, यानी कि ये इन धातुओं से जो इनका परिचय का है, तो हाँ अगर ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किन धातुओं से परिचित हुआ करते थे, तो इन धातुओं से क्या है, ये परिचित हुआ करते थे। <clears throat> सौंदर्य प्रसाधन में जैसा कि हमने आपको बता दिया है, सौंदर्य परमाणु प्रेमी हुआ करते थे। काजल के साक्ष्य मिले हड़प्पा से, सफेद पाउडर के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है, नील का इंकपॉट के भी साक्ष्य मिले, नील का हो सकता है प्रयोग करते रहे हों सजने संवरने में, ठीक है। अगर देखा जाए इनके हम धार्मिक जीवन में, तो इनका जो अंतिम संस्कार होता था, इनके अंतिम संस्कार हमें तीन रूपों में देखने को मिलते हैं, तीन रूपों में देखने को मिलते हैं। पहला पूर्ण समाधान, मतलब किसी डेड बॉडी को ले जा करके उसका अंतिम संस्कार करके पूरी तरीके से क्या कर देना है, इसको जमीन के अंदर दफना देना है। उसके साथ साथ आंशिक समाधिकरण, आंशिक समाधिकरण के प्रमाण मिलते हैं। इसमें क्या होता था, जैसा कि आप जानते हैं पारसी समाज में होता है। पारसी समाज में क्या होता है कि कोई व्यक्ति जब जिसकी मृत्यु हो जाती है तो उसको एक निर्जन स्थान पर ले जाकर के कुछ दस पंद्रह विशेष दिनों के लिए उनको छोड़ दिया जाता है। उसके बाद उनका भक्षण कर लेते हैं जंगली जानवर या कह सकते हैं पक्षी, जब भक्षण कर लेते हैं तो कुछ कुछ स्थान क्या है, कुछ जो अवशेष उसका बचता है, कुछ अवशेष उसका बचता है तो उसको ले जाकर के दफना देते हैं। तो कुछ वैसा ही आंशिक समाधिकरण के हमें यहाँ पर प्रमाण मिला है। उसके साथ साथ दाह संस्कार, मृतकों को क्या थी, मृतकों को ठीक है जलाने की परंपरा भी क्या है, हमें यहाँ पर जलाने की प्रथा भी दिखाई पड़ती है। धार्मिक जीवन पे बात करें तो indus valley civilization के लोग या सिंधु घाटी सभ्यता के व्यक्ति, ठीक है, धार्मिक थे, धार्मिक के तत्व हमें विद्यमान देखने को मिलते हैं। यद्यप वो इतने ज्यादा प्रभावशाली नहीं हुआ करते थे, उन देवताओं की पूजा करते थे जैसे प्राकृत प्रेमी हुआ करते थे, वर्षा की पूजा करते थे, ठीक है, पशुपति देवता की पूजा करते थे, अग्नि की पूजा करने के साक्ष्य मिले हमें, जल की पूजा करने के साक्ष्य मिले, साथ ही साथ फायर पिट्स यानी कि यज्ञों के भी साक्ष्य मिले हैं, यज्ञ करने के, यानी कि ये अग्नि की भी क्या करते थे, पूजा किया करते थे। इनमें धार्मिक तत्व विद्यमान थे, लेकिन इतना ज्यादा प्रभावशाली नहीं रहे, इतना ज्यादा क्या है प्रभावशाली हमें देखने को नहीं मिलता है। तो ये इनके धार्मिक जीवन के बारे में अगर चर्चा करते हैं, ठीक है, तो धार्मिक जीवन में सारी चीजें हम बता चुके हैं। दक्षिण में पैर रखकर दफनाते थे।
ठीक है, तो धार्मिक जीवन में ये देवी देवताओं के अनेक रूपों में पूजा करते थे, पूजा करते थे अनेक रूपों में। यहाँ पे हमें लिंग पूजा करने के साक्ष्य मिले, योनि पूजा करने के साक्ष्य मिले हैं, जल के पूजा करने के साक्ष्य मिले हैं। उसके साथ साथ हमें यहाँ पर पशुओं के देवता पशुपति शिव के रूप में हमें मिला है। यहाँ पे एक हमें आकृति मिलती है, एक मुहर मिलती है जिस पर एक आ, एक व्यक्ति जो योग मुद्रा में बैठा हुआ है और उसके आसपास में जानवर हैं, ठीक है। तो हमने उसे गेस किया कि हो सकता है ये इनके पशुओं के देवता क्या हैं, रहे हैं, ठीक है। सिंह युक्त त्रिमुखी देवता का भी चित्र अंकित हुआ, योगी मुद्रा में एक चौकी पर निर्वस्त्र बैठा हुआ है, देवता के दाही वो एक हाथी एक बाघ का चित्र अंकित है, जैसा कि यहाँ पर एक ये मेंशन है। आप इस चित्र को यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। इन्हीं को हमने किस नाम से कहा, इन्हीं को हमने पशुपति देव के नाम से पुकारा, पशुपति देव के नाम से पुकारा है, ठीक है, ठीक है। जॉन मार्शल महोदय, जॉन मार्शल महोदय ने क्या किया है, इनको शिव से संबोधित किया है कि हो सकता है ये क्या है, शिव की भी उपासना करते रहे होंगे, क्योंकि आप जानते हैं हिंदू माइथोलॉजी के हिसाब से पशुओं के देवता किसे माना जाता है, तो शिव को माना जाता है, ठीक है। जॉन मार्शल जी के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है कि सिंधु घाटी सभ्यता की खोज किसने की। ध्यान दीजिएगा, जब अगर क्वेश्चन पूछा जाए सिंधु घाटी सभ्यता की खोज किसने की, तब जॉन मार्शल लगाइए। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता सबसे पहले प्रकाश में कौन लेकर के आया, तब आपको लगाना क्या है, चार्ल्स मैसन। और अगर आपसे पूछा जाता है कि हड़प्पा की खोज किसने की, तो हड़प्पा की खोज किसने की, बताइए, दयाराम साहनी ने खोज की। और साथ ही साथ अगर आपसे पूछा जाता है कि मोहनजोदड़ो की खोज किसने की, तो मोहनजोदड़ो की खोज किसने की, मोहनजोदड़ो की खोज राखल दास बनर्जी जी ने किया। तो आज की क्लास में बस हम इतना ही रखते हैं, ठीक है। आज की क्लास के लिए हम इतना रखते हैं। अभी इस पे एक और लेक्चर लेकर के आएंगे, आप लोग के साथ बने रहिए और चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और आज की क्लास को हम यहीं पर करते हैं। Thank you, bye bye, take care, जय हिंद।